दोस्तों इन्फिनिक्स ने अपना लेटेस्ट फ़ोन अभी लॉन्च करा था Smart 8 HD, जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया और ये आपको मिलता है सिर्फ 6300 में। और इससे दो सौ रुपये महंगा टेक्नो ने भी जो है अपना फ़ोन लॉन्च कर दिया, मतलब दो सौ रुपये के डिफरेंस पे ही पॉप 8 लॉन्च हो चुका है टेक्नो की तरफ से। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको 6300 में Smart 8 HD खरीदना चाहिए इन्फिनिक्स का या फिर टेक्नो का पॉप 8 खरीदना चाहिए साढ़े छः हज़ार का। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक जो है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। तो दोस्तों बॉक्स पे ही सारी स्पेसिफिकेशंस आपको मिल जाती हैं, बाकी प्राइसिंग मैंने आपको बता दी, बॉक्स पे तो थोड़ी ज़्यादा ही है सात आठ हज़ार। चलिए देखते हैं छः हज़ार तीन सौ में आपको इन्फिनिक्स के Smart 8 HD के साथ क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर। इसके बाद जो है कुछ यूज़र मैनुअल इसके दिए गए हैं, एक जो है मतलब ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है, हार्ड प्लास्टिक के टाइप का, पीला नहीं पड़ेगा ये। टाइप सी केबल दी गई है जिसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया, और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि एक टेन what का चार्जर है। तो चार्जर फास्ट तो नहीं मिलता, सिंपल दस वाट का मिलता है। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको मिलते हैं अगर आप छः हज़ार रुपये मतलब छः हज़ार तीन सौ खर्च करते हैं इन्फिनिक्स के Smart 8 HD पर। चलिए देखते हैं अगर आप दो सौ रुपये और बढ़ा देते हैं अपने बजट में तो साढ़े छः हज़ार में जो है टेक्नो के पॉप 8 के साथ क्या क्या दिया गया है। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है, इसके साथ जो है ये टी पी यू केस मिलता है दोस्तों सॉफ्ट फिनिश में। यूज़र मैनुअल के बाद टाइप सी केबल दी गई है, तो दोस्तों केबल इसके साथ भी बढ़िया और इसके साथ भी टाइप सी है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है वही वाइट कलर में चार्जर, बिल्कुल सेम जैसा आपको जो है मतलब इन्फिनिक्स के साथ मिलता है, इसके साथ भी दस वाट का ही चार्जर है, बस थोड़ा सा कवर का फ़र्क है, बाकी कोई फ़र्क नहीं है इस चीज़ में। इन्फिनिक्स ज़्यादा अच्छा है क्योंकि पैसे बच रहे हैं, बॉक्स के कंटेंट सेम है दोनों में। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो दोनों के अंदर आपको जो पैटर्न मिलता है ना कैमरे का आईफोन के तरीके से मिलता है, बिल्कुल देखने में आपको जो है दोनों फ़ोन आईफोन के तरीके से मिल जाते हैं। अगर आप इन दोनों पे कवर लगा देंगे ना तो फिर तो मतलब बिल्कुल देखने में दूर से आईफोन ही लगेंगे, उसी तरीके का आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है। बाकी कंप्लीट डिज़ाइन दोनों का मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, क्या मतलब आपको जो पैटर्न मिलता है किस तरीके का मिलता है। सबसे पहले इन्फिनिक्स का Smart 8 HD देखिए दोस्तों, लेफ्ट साइड पर जो है इसके अंदर आपको जो है मतलब कैमरे की रिंग में कुछ इस तरीके से फ्लैश लाइट दी गई है तीसरे में, और जो है दोस्तों रिंग टाइप में जो है फ्लैश लाइट मिलती है। पूरा बैक पैनल जो है मैट फिनिश में, इसमें स्क्रैचेस के आने के चांसेस बहुत कम है, क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, बाकी प्लास्टिक के टाइप के डिज़ाइन है। दूसरी तरफ टेक्नो के पॉप 8 के अंदर जो है लाइनिंग्स देखने को मिलती है। ये ये जो मतलब जितनी भी लाइनिंग्स है ना दोस्तों ये सॉफ्ट फिनिश में है, तो इन पर स्क्रैचेस आ सकते हैं। और पूरा बैक पैनल जो है मतलब ये तो छोटी छोटी लाइनिंग्स थी, इतना ज़्यादा पार्ट इसने कवर नहीं कर रखा, लेकिन दोस्तों पूरा बैक पैनल इसका भी मैट फिनिश में मिलता है और इसमें आपको ब्लू के साथ गोल्डन कलर का भी इफेक्ट देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही कमाल का लगता है। बाकी दोस्तों इन दोनों में जो है ना डिज़ाइन की क्वालिटी दोनों के अंदर प्लास्टिक के टाइप की दी गई है, थोड़ी सी क्वालिटी जो है टेक्नो की मुझे और ज़्यादा बेटर लग रही है, मतलब क्वालिटी में इतना डिफरेंस नहीं है, लेकिन फिर भी जो है लुक वाइज जो है मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है दोस्तों टेक्नो का पॉप 8, क्योंकि इसके अंदर जो कलर है दोस्तों ये ब्लूइश टाइप का और इसी के साथ गोल्डन कलर जो है इसके साथ क्या ही कमाल का लग रहा है, बिल्कुल प्रीमियम कलर लग रहा है इसका। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन अच्छा लगा कमेंट करके बताइएगा। मुझे तो सिंपल सोबर और थोड़ा सा ज़्यादा बेहतरीन लगा पॉप 8, इसका डिज़ाइन मुझे ज़्यादा पसंद आया, कलर इसका ज़्यादा बेटर है। बाकी दोस्तों दोनों को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की क्वालिटी में कितना फ़र्क है, कौन सा फ़ोन चलाने में ज़्यादा अच्छा है।
तो इन दोनों के अंदर दोस्तों आपको I P S H D plus display दी गई है तो दोनों ही के अंदर आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है साढ़े छः इंच के आसपास और उससे थोड़ी सी बड़ी तो इतना डिफरेंस तो आपको क्वालिटी के अंदर बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता ऑन पेपर लेकिन रियलिटी में देख लेते हैं आपको जो है मतलब रियल लाइफ में जो आपको कैसे कलर्स मिलते हैं, किसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया ब्राइटनेस मिलती है और कलर्स वगैरह किसके ज़्यादा अच्छे हैं। तो यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है, आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे दोनों में तो आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती है। तो चलाने में दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स बिल्कुल एक जैसे ही लगते हैं, इस चीज़ में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है, दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के डिस्प्ले में जो आपको रिफ्रेश रेट मिलता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको सेम रिफ्रेश रेट मिल जाता है नाइन्टी हर्ट्ज़। वैसे इस बजट के अंदर तो नाइन्टी हर्ट्ज़ भी बहुत बड़ी बात है। तो दोनों के अंदर आपको इस बजट में साढ़े छः हज़ार के बजट में ही जो है नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो स्मूथनेस आपको दोनों के अंदर काफ़ी कमाल की और एक जैसी टाइप के देखने को मिल जाती है, दोनों यूज़ करने में काफ़ी बढ़िया लगते हैं। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है वो किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। देखिए वैसे तो दोनों के अंदर आपको सेम क्वालिटी की डिस्प्ले दी गई है, डिस्प्ले का डिज़ाइन भी दोनों का एक जैसा है, पंच होल कैमरे वाला, एजिस बेजल्स भी बराबर ही हैं। लेकिन अगर आप गौर करेंगे ना डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है, जो कलर्स हैं वो टेक्नो के पॉप 8 के अंदर और ज़्यादा बेटर है, इसकी डिस्प्ले और ज़्यादा ब्राइट है दोस्तों इन्फिनिक्स से। तो डिस्प्ले के कलर्स को लेकर, ब्राइटनेस को लेकर टेक्नो का पॉप 8 आपको थोड़ा और ज़्यादा बेटर मिल जाता है। मतलब दो सौ रुपये की वजह से आपको जो है डिस्प्ले के अंदर डिफरेंस मिल जाता है, काफ़ी बड़ी बात है, क्योंकि इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी और बेटर दी गई है। तो यूज़ करना है, जब आप इसको यूज़ करेंगे तो एक्सपीरियंस और ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा, डिस्प्ले और ब्राइटर है इसकी। लेफ्ट साइड पर आप देखेंगे सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं दोनों के अंदर आप। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। नीचे की तरफ से दोस्तों आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है बिल्कुल सेम जगह पर। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं दोस्तों दोनों में साइड में, और फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर दोनों में मिल जाता है और साइड में ही है पावर में। इसके अलावा दोस्तों ऊपर से देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है टेक्नो के अंदर स्टीरियो स्पीकर्स भी मिल जाते हैं, ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स हैं इसमें, तो ये चीज़ बहुत ही बढ़िया है टेक्नो के अंदर। अब दोस्तों एक और चीज़ का फ़र्क है, दोनों में आपको जो है चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज तो मिलती है सिक्सटी फोर जी बी, तो टेक्नो के अंदर और इन्फिनिक्स में जो आप देख सकते हैं इतनी फ्री स्टोरेज है। लेकिन इन्फिनिक्स के अंदर आपको Smart 8 HD में मिलती है तीन जी बी रैम और टेक्नो के पॉप 8 के अंदर आपको मिलती है चार जी बी रैम। तो ये चीज़ का फ़र्क है दोस्तों, एक जी बी रैम आपको ज़्यादा मिल जाती है टेक्नो के पॉप 8 के अंदर। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है कुछ इस तरीके से जो है रैम एक्सपेंशन का भी ऑप्शन मिल जाता है, तीन जी बी बढ़ा सकते हैं इन्फिनिक्स में, चार जी बी बढ़ जाएगी टेक्नो में, तो इसकी छः जी बी हो जाएगी, छः जी बी चौंसठ जी बी इन्फिनिक्स की, और ये मिल जाएगा आपको दोस्तों आठ जी बी चौंसठ जी बी टेक्नो का पॉप 8। तो कुछ इस तरीके से आपको डिफरेंस मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है एंड्रॉइड का थर्टीन वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। चलिए दोनों को रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं परफॉर्मेंस वगैरह को लेकर कौन सा ज़्यादा बढ़िया चलाने में जो है कौन सा ज़्यादा स्मूथ लगता है, एक्सपीरियंस किसमें ज़्यादा फास्ट है। तो मैं दोनों को एक साथ जो है ना रीस्टार्ट कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ डिफरेंस आपको किसमें ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलता है, कौन सा फ़ोन जो है ज़्यादा फास्ट वर्क करता है। वैसे बात करें इन दोनों के प्रोसेसर के बारे में तो दोनों के अंदर आपको सेम ही प्रोसेसर दिया गया है, यूनिसॉक का टाइगर टी सिक्स जीरो सिक्स। तो दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो प्राइस के हिसाब से ना परफॉर्मेंस आपको फिर भी अच्छी मिल जाती है, नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, काफ़ी स्मूथली जो है वर्क करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स, क्योंकि प्रोसेसर आपको दोनों के अंदर एक जैसा दिया गया है। फिर भी जो है इन दोनों में फिर भी मतलब एक निचोड़ निकाला जाए कि हाँ भाई कौन सा और ज़्यादा बेटर है एक ही चूज़ करना हो तो कौन सा ज़्यादा स्मूथली वर्क कर रहा है। तो रीस्टार्ट टेस्ट में मैं आपको दिखा देता हूँ रीस्टार्ट टेस्ट में कौन सा फ़ोन विनर है। तो दोस्तों टेक्नो का जो पॉप एट है ये ऑन हो चुका है, ये ज़्यादा जल्दी जो है रीस्टार्ट हो चुका है, एप्लीकेशंस भी इसके अंदर जल्दी लोड हो गई, तो ये ज़्यादा फास्ट वर्क कर रहा है। और कुछ एप्लीकेशंस भी मैं अभी ये जो है आपको ओपन करके दिखाता हूँ, उससे भी जो है ना मतलब आपको और अंदाज़ा हो जाएगा कि हाँ भाई कौन सा फ़ोन ज़्यादा फास्ट वर्क कर रहा है। तो एप्लीकेशंस जो है इन्फिनिक्स के अंदर भी लोड हो चुकी हैं, लेकिन ये थोड़ा लेट रहा दोस्तों टेक्नो के कंपेरिजन में इन्फिनिक्स। चलिए कुछ एप्लीकेशंस ओपन कर लेते हैं। तो डायलर जैसे मैंने ओपन किया, दोनों में एक साथ जो है टेक्नो में ही ओपन हुआ। और जो है मैसेजेस ओपन कर लेते हैं, ये भी टेक्नो में ओपन हुए। इसके अलावा दोस्तों कैमरा ओपन कर लेते हैं, तो ये भी जो है टेक्नो में ओपन हुआ। और दोस्तों जो है गूगल क्रोम ओपन कर लेते हैं, तो ये भी जो है टेक्नो में पहले ओपन हुआ। तो स्पीड को लेकर टेक्नो ज़्यादा बढ़िया है। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको thirteen M P twelve M P का ही कैमरा मिलता है बैक साइड पर। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, देखिए दोस्तों दोनों के अंदर आपको जो है मतलब बजट टाइप की परफॉर्मेंस मिलती है। फिर भी इन दोनों में जो कलर्स है ना फोटोज़ के, अगर आप देखेंगे तो मैंने सेम टाइप की फ़ोटोज़ दोनों से ली, तो कलर्स वगैरह ना थोड़े से टेक्नो के अंदर ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं, जो मतलब नेचुरल कलर्स हैं इसने मेंटेन किए हैं ज़्यादा अच्छे से, तो डिटेल्स वगैरह भी थोड़ी ज़्यादा बेटर लग रही है। बैकग्राउंड वगैरह का कलर आप देखेंगे तो वो चीज़ टेक्नो में ज़्यादा बढ़िया है, तो कैमरे की परफॉर्मेंस भी आपको टेक्नो में थोड़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, तो एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा। इस चीज़ को लेकर दोनों बढ़िया और एक जैसे हैं, चार्जर भी दोनों में सेम ही है। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं आपको दोनों में से ख़रीदना कौन सा चाहिए। देखिए दोस्तों अगर आपको जैसा डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो वैसे डिज़ाइन को लेकर दोनों अच्छे हैं, लेकिन ये आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है कि आपको इन्फिनिक्स ज़्यादा अच्छा लगा या फिर टेक्नो, तो ये तो आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है। बाकी मुझे तो ज़्यादा अच्छा लगा टेक्नो का पॉप एट डिज़ाइन में। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको कैमरा बढ़िया चाहिए तो भी टेक्नो का पॉप एट थोड़ा ज़्यादा बेटर है, तो इस चीज़ के अंदर आपको ये ज़्यादा बेटर मिल जाता है। रैम और स्टोरेज आपको अच्छी चाहिए तो रैम मतलब रैम में एक जी बी का फ़र्क है दोस्तों, आपको टेक्नो ज़्यादा बेटर मिल जाता है, बाकी स्टोरेज तो दोनों बराबर है। और इसके अलावा दोस्तों बैटरी अगर आपको अच्छी चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी आपको बढ़िया चाहिए तो थोड़ा सा जो है टेक्नो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि डिस्प्ले के अंदर आपको जो कलर्स ब्राइटनेस मिलती है थोड़ी और ज़्यादा बेटर मिल जाते हैं इसमें। तो दोस्तों देखा जाए और परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी टेक्नो का पॉप एट थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है। तो देखा जाए तो सारी खूबियाँ जो है ना मतलब इन दोनों में बिल्कुल सेम ही है, जो खूबियाँ टेक्नो में वही इन्फिनिक्स में और जो इन्फिनिक्स में वही टेक्नो में, लेकिन टेक्नो जो है थोड़ा सा कैमरे की क्वालिटी में, डिस्प्ले की क्वालिटी में, इसी के साथ दोस्तों परफॉर्मेंस में, इन चीज़ों में जो है ना दोस्तों ये ज़्यादा बेटर है और इसके अंदर आपको एक जी बी रैम भी ज़्यादा मिल जाती है। तो क्वालिटी वाइज देखा जाए टेक्नो का पॉप एट थोड़ा ज़्यादा बढ़िया और मुझे यही ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि दोस्तों क्वालिटी वाइज Features थोड़े ज़्यादा अच्छे हैं इसमें और प्राइस में सिर्फ दो सौ रुपये का ही फ़र्क है, इस वजह से मुझे यही पसंद आया। आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कौन सा नहीं, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप और फेसबुक पर। और अगर आपको किसी भी फ़ोन का कंपैरिजन देखना है किसी और अपने पसंद के फ़ोन के साथ तो वो चीज़ भी कमेंट करके बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो भी जल्दी लेकर आने की। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।